हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो के अंदर अपने पढ़ते हैं आम के बारे में, आम की फसल यानी कि फ्रूट प्रोडक्शन पढ़ रहे हैं अपने फलोत्पादन। प्लस टू एग्रीकल्चर का दसवां लेसन है, जिसके अंदर आपके कई प्रकार के फ्रूट्स दे रखे हैं और इनमें से आपके किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कैसा क्वेश्चन पुट हो सकता है उस चीज़ के बारे में बात करेंगे। वैसे अभी आपके एग्ज़ाम की चर्चा चल रही है कि एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा। सीबीएसई के ट्वेल्थ एग्ज़ाम जो हैं वो रद्द कर दिए गए हैं और कई राज्यों के भी जो एग्ज़ाम हैं ट्वेल्थ के वो रद्द कर दिए गए हैं। हो सकता है राजस्थान के अंदर भी हो जाएं एक दो दिन के अंदर। तो आपको उस चीज़ के ऊपर ध्यान नहीं देना है। खैर आपके एग्ज़ाम रद्द हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं वो आगे की बात है। अगर रद्द होते भी हैं तो उसमें ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि बस केवल आपको एग्ज़ाम नहीं देने हैं। मार्कशीट बोर्ड आपकी बना देगा, कोई दिक्कत नहीं है। परंतु जो एंट्रेंस एग्ज़ाम आप दोगे, जैसे जेट आईसीआर है, बीएचयू है, जो भी है, तो उनके अंदर ये चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेगी। तो आप अपनी फोकस करके तैयारी को जारी रखिए, ठीक है। और इन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया तो अब सब कुछ ठीक है, रद्द हो गया तो बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो ज़रूर होंगे, चाहे वो अगस्त में हो चाहे वो अक्टूबर के अंदर हो, ठीक है। तो आपको उस लेवल की तैयारी करनी है, यानी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं वो आपको पढ़ते रहना है। अगर आपके एग्ज़ाम होते हैं तो उनमें आपको बेनिफिट मिलेगा, उनमें आपके काम आएगी। और अगर आपके एग्ज़ाम नहीं होते हैं तो आपको ये जो तैयारी है आपकी एंट्रेंस एग्ज़ाम में काम आएगी, क्योंकि नॉलेज है वो कभी न कभी ज़रूर आपके काम आएगा। तो इसलिए आप इस चीज़ को पढ़ते रहिए और अपने जो नॉलेज है इसमें इम्प्लीमेंट करते रहिए। खैर आज अपने बात करते हैं फलोद्यान में। फर्स्ट जो आपकी क्रॉप है आम, इम्पोर्टेंट क्रॉप है। और जैसे कि आपके प्लस टू एग्रीकल्चर में जो पेपर है उसका जो पैटर्न है उसमें क्रॉप का भी क्वेश्चन आता है। जैसे आपके एग्रीकल्चर के अंदर पहले एग्रोनॉमिक क्रॉप लगती है, ठीक है, जैसे धान्य फसलें हैं, तिलहन है, दलहन है, चारे वाली है, नकदी फसलें हैं, इस प्रकार की, ठीक है, मसाले वाली फसलें हैं, तो उनमें से क्वेश्चन आएगा बड़े वाला, ठीक है। वो मैंने आपको बता रखा है पीछे कि किस प्रकार से क्वेश्चन पुट किया जाएगा। और एक जो क्वेश्चन है वो आपके फ्रूट में से पूछा जाएगा। तो ये तो बात है आपके प्लस टू एग्रीकल्चर का जो एग्ज़ाम पैटर्न है उसके बारे में। इसमें से छोटे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं।
वन लाइनर, जैसे वानस्पतिक नाम बताइए आम का, इस प्रकार से। इस प्रकार से आपको इन चीज़ों की तैयारी करनी है। तो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, छोटी चीज़ें बड़ी, वो आपको इसी प्रकार से इन क्रॉप्स में से पढ़नी है। आगे वाली जितनी भी क्रॉप्स हैं उनको आप पढ़ सकते हो, नॉर्मली आपको याद हो सकती है वो चीज़ें, क्योंकि ये चीज़ें सारी सिंपल सिंपल हैं। किस प्रकार से कल्टीवेशन की जाती है किसी भी क्रॉप की, फ्रूट क्रॉप हो सकती है, वेजिटेबल हो सकती है, ठीक है, एग्रोनॉमिक क्रॉप हो सकती है। तो बाकी सारी चीज़ें वही रहेंगी उसमें। और जैसे कि क्लाइमेट है, तो जैसा कि आप पीछे वाली जो क्रॉप पढ़ के आए हैं लगभग चीज़ें वही रहेंगी, ठीक है। और टेम्परेचर है, और क्योंकि जो फ्रूट क्रॉप होती है वो ज़्यादातर बहुवर्षीय ही होती हैं, ठीक है। तो बहुवर्षीय है तो उसी के अकॉर्डिंग किस प्रकार से आप उसमें सेट करोगे, यानी किस प्रकार से उस क्वेश्चन को हैंडल करोगे, तो वो चीज़ें अपनी इसमें जानेंगे। तो जैसे यहाँ पर आपको स्क्रीन पर सामने दिखाई दे रहा है आम, यानी कि Mango, ठीक है। इसका बॉटनिकल नाम आपको जितनी भी आपके क्रॉप लगती हैं उनका सभी का बॉटनिकल नेम आपको पता होना चाहिए ज़रूर, ठीक है। ये इसका बॉटनिकल नेम है, फैमिली आपको पता होना चाहिए, गुणसूत्र संख्या आपको पता होनी चाहिए, उत्पत्ति स्थान आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको अच्छी प्रकार से पता होना चाहिए। और वैसे आपको पता है कि भारत का जो राष्ट्रीय फल है वो भी आम है, ठीक है। तो जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ आप उसको अच्छे से सुन करके, आप जो चीज़ें बुक में हैं तो उनको लिखने की ज़रूरत नहीं है, बाकी जो चीज़ें दो चार मैं अलग बताऊँगा वो लिख लेना, ताकि उसमें आप लिखो। अगर आम की क्रॉप आती है तो आपको बेटर रहेगा, वरना जो कंपटीशन वगैरह के अंदर है तो उनमें यही चीज़ें पूछी जाती है जो ऊपर आपके दे रखी है, ठीक है। फल का प्रकार यानी फ्रूट टाइप वो होता है ड्रुप, ये अस्ठिल है और ड्रुप, अस्ठिल है हिंदी के अंदर, ड्रुप है इंग्लिश में, तो इस प्रकार से भी ड्रुप लिखा हुआ आ सकता है, ड्रुप, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। और खाया जाने वाला भाग यानी एडिबल पार्ट, यानी कौन सा भाग अपने खाते हैं, तो आम के अंदर बहुत बार पूछा जाता है कि इसका खाने योग्य भाग कौन सा होता है, तो वो मेसोकार्प होता है। हिंदी में भी लिखा हुआ आ सकता है इस प्रकार से, ठीक है, मेसोकार्प। तो इसमें कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है, हिंदी में आओ चाहे इंग्लिश में आओ, आपको बस पता होना चाहिए मेसोकार्प यानी मध्य फल भित्ति, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको चाहे कोई सी भी क्रॉप हो उनके अंदर बुक में दी है तो अच्छी प्रकार से आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। आगे वाली क्रॉप भी आपको इसी प्रकार से याद करनी है जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। आगे आपको क्या याद करना है इसमें, जैसे मैंने बताया था कि फलों का राजा, ठीक है, बाथरूम फ्रूट भी कहते हैं इसको, राष्ट्रीय फल भी है ये। और एक चीज़ और याद रख लेना, इंडिया के अंदर जो सबसे ज़्यादा ये क्षेत्रफल पर जो बोया जाता है, यानी कौन सा फल बोया जाता है, तो वो आम ही है, ठीक है। वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो है वो आम, सॉरी भारत ही देता है आम का, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ी सी याद होनी चाहिए। विटामिन ए का अच्छा स्रोत होता है ये। और जैसे दे रखा है भारत का विश्व में प्रथम स्थान है, ठीक है। और इंडिया के अंदर यानी प्रोडक्शन में ये सेकंड पोजीशन पर है, फर्स्ट पर केला है यानी बनाना। आगे है इसमें जलवायु व भूमि, ठीक है। जलवायु व भूमि के अंदर स्पष्ट इसमें दे रखा है अच्छे प्रकार से, आप यहाँ पर पढ़ सकते हो इसको। नॉर्मल जो पीछे अपने क्रॉप पड़ी है बहुत सारी उसी प्रकार से है, इसमें कोई ज़्यादा खास जानने वाली बात नहीं है कि कितना टेम्परेचर होता है, कितनी बारिश की आवश्यकता होती है, कम बारिश में लगता है या अधिक बारिश में, तो वो चीज़ें आपको जलवायु के अंदर लिखनी होती है। उन्नत किस्में दे रखी है, ठीक है, ये उन्नत किस्में हैं, बहुत सारी हैं आम की, काफ़ी इम्पोर्टेंट है आम की किस्में। तो ये आम की किस्में आपको याद रखनी है। मैं कुछ एक किस्में आपको जैसे बता देता हूँ। जैसे आप उत्तर भारत के अंदर उगाई जाने वाली प्रमुख किस्में देख सकते हैं कि उत्तर भारत के अंदर कौन सी उगाई जाती है, याद रख सकते हैं। उत्तर भारत में उगाई जाने वाली अगर सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है तो लंगड़ा, दशहरी, चौसा और केसर, ठीक है, जो मैंने अभी बताया, लंगड़ा, दशहरी, चौसा और केसर चार हैं और एक बम्बई हरा है, तो ये उत्तर भारत में लगा सकते हैं। दक्षिणी भारत में उगाई जाने वाली किस्में हैं, नियमित फलन देने वाली जो किस्में हैं वो मुख्य रूप से नीलम है, ठीक है। तो दक्षिणी भारत में उगाई जाने वाली जो किस्में हैं नीलम, तोतापुरी और बेंगलोरा और बैंगनपल्ली हैं, ये दक्षिणी भारत के अंदर उगाई जाती हैं, ठीक है। बॉम्बे ग्रीन जो है वो अगेती किस्म है, जो मैं बोल रहा हूँ वो आप लिख सकते हो कि कौन-कौन सी किस्में किस प्रकार से उगाई जाती है। और एक अल्फांसो किस्म है, ठीक है, ये आप यहाँ पर ये देख सकते हो अल्फांसो, यानी जिसको हापुस आम बोलते हैं, इंडिया के अंदर हापुस आम बोला जाता है। तोतापुरी को बेंगलोरा बोला जाता है, तोतापुरी, ठीक है। इनका संकरण भी याद रख लेना, जैसे सिंधु नाम दिया हुआ है यहाँ पर, सिंधु जो आम की किस्म है उसका रत्ना और अल्फांसो, यानी सिंधु रत्ना अल्फांसो इसके संकरण से बना है, ठीक है, आर ए एस, ठीक है, इसको आप याद रख याद रख सकते हो R S, R A S से।
आर ए एस, ठीक है। आर ए एस का मतलब हो गया जो सिंधु है वो रत्ना और अल्फांसो से मिलकर बना है, ठीक है। तो इस प्रकार से इनके संकरण भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, संकरण भी बहुत बार पूछे जाते हैं कि सिंधु जो वैरायटी है वो किन दो किस्मों के संयोग से या संकरण से मिलकर बनी है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अल्फांसो जो होता है उसके अंदर स्पॉन्जी टिश्यू की समस्या जो है वो ज़्यादा होती है। इसमें आगे आएगा स्पॉन्जी टिश्यू क्या है, तो उसकी समस्या ज़्यादा होती है। और निर्यात करने के लिए यानी कि देश से बाहर भेजने के लिए सबसे ज़्यादा जो प्रयोग की जाती है वो अल्फांसो ही है, ठीक है। यानी अल्फांसो किस्म का प्रयोग निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो ये चीज़ आप याद रख लेना। आम की सबसे मीठी जो किस्म है वो चौसा है, ठीक है, चौसा। और उत्तर भारत की सबसे प्रसिद्ध जो किस्म है वो दशहरी है। उत्तर भारत के अंदर सबसे प्रसिद्ध जो किस्म यानी कि सबसे ज़्यादा उस किस्म का प्रयोग किया जाता है, सबसे फेमस है, ठीक है। और स्पॉन्जी टिश्यू मैंने बताया था कि जिसमें स्पॉन्जी टिश्यू की समस्या सबसे ज़्यादा होती है वो है अल्फांसो, ठीक है। परंतु इससे जो विपरीत है स्पॉन्जी टिश्यू फ्री जो किस्म है यानी जिसके अंदर स्पॉन्जी टिश्यू की कोई समस्या नहीं है वो है रत्ना, रत्ना, ठीक है। ये यहाँ पर रत्ना दिया हुआ है, ये जो मैं बोल रहा हूँ वो आप लिख लेना, थोड़ा सा इसको पॉज करके धीमा करके आसानी से लिख सकते हो। एक इसमें किस्म आती है सिंधु, ठीक है। सिंधु जैसे यहाँ पर ये नाम दे रखा था सिंधु, ये यहाँ पर है। तो जो सिंधु है वो बीज रहित किस्म है, इसकी बीज रहित किस्म कौन सी है तो वो सिंधु है, ठीक है। और जो इसकी एक, एक दो नई किस्में भी है, जैसे पूसा सूर्या है, पूसा अरुनिया है, ठीक है, पूसा सूर्या और पूसा अरुनिया, ठीक है। तो ये हैं। और मैं संकरण बता देता हूँ थोड़ा सा इन किस्मों के बारे में, संकरण कौन कौन सा है। जैसे यहाँ पर ये संकरण दे रखा है सिंधु का रत्ना इंटू अल्फांसो, ठीक है। इसी प्रकार आम्रपाली का, आम्रपाली नाम की एक किस्म है, आम्रपाली। आम्रपाली का जो संकरण है वो है दशहरी, आप लिख सकते हो, उल्टा मत कर देना इसको, दशहरी इंटू नीलम, ठीक है। दशहरी इंटू नीलम किसका है, आम्रपाली का। दशहरी इंटू नीलम यानी कि दशहरी इंटू नीलम किसका है, आम्रपाली का। तो यानी डीएनए, डीएनए, डीएनए क्या होगा, दशहरी इंटू नीलम किसका है, आम्रपाली का। तो ये याद रख लेना, आरएनए डीएनए आपको बताया था, एक आरएनए है एक डीएनए है, आरएस है, ठीक है। इस प्रकार से मल्लिका एक किस्म है इसकी, मल्लिका याद रख लेना। मल्लिका किसका संकरण है, नीलम इंटू दशहरी, नीलम इंटू दशहरी। पीछे वाला जो मैंने बताया था वो दशहरी इंटू नीलम था, ये नीलम इंटू दशहरी है, तो वो थोड़ा याद रख लेना कि कौन सा किस प्रकार से मैनेज किया गया है, ठीक है। और रत्ना का बता ही दिया है, नीलम इंटू अल्फांसो है। और आगे इसके अंदर अपने पढ़ते हैं प्रवर्धन के बारे में। सबसे इम्पोर्टेंट जो फ्रूट क्रॉप है उसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ होती है वो यही होती है प्रवर्धन, ठीक है। ये क्वेश्चन मान लो सीधा पूछ ले, पूछ सकते हैं, कंपटीशन में भी बहुत बार आता है कि आम में प्रवर्धन की मुख्य विधि कौन सी है। उसी प्रकार जैसे अमरूद में कौन सी है, लीची में कौन सी है, संतरा में कौन सी है, बेर में कौन सी है, अमरूद में कौन सी है, ठीक है। इस प्रकार से बहुत सारे क्वेश्चन इनमें से पूछे जाते हैं। और जो आपके पीछे एक लेसन है प्रवर्धन वाला, यानी प्रोपेगेशन मेथड, प्रवर्धन की विभिन्न विधियाँ, तो उसके अंदर सारा कुछ दिया हुआ है। वो लेसन आपको अभी पढ़ना पड़ेगा क्योंकि कंपटीशन के अंदर उसमें से कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर आपको केवल और केवल प्रवर्धन की विधि याद रखनी है। और अगर सीधा जैसे मान लो दो या ती, तीन नंबर में आ गया मान लो कि आम में प्रवर्धन को समझाइए, तो यहाँ पर नहीं दे रखा है आपके, वो प्रवर्धन वाले लेसन में दे रखा है। जैसे आम के अंदर सबसे जो बेस्ट विधि होती है वो वीनियर ग्राफ्टिंग होती है, ठीक है। वीनियर ग्राफ्टिंग, इसके बारे में मैंने पीछे वीडियो डाल रखी है, वीनियर ग्राफ्टिंग क्या होती है वहाँ पर आप देख सकते हो। तो वीनियर ग्राफ्टिंग आपको सीधा नहीं लिखना है, तीन नंबर में आ गया तो क्या आम में वीनियर ग्राफ्टिंग की जाती है। आपको वीनियर ग्राफ्टिंग के बारे में अच्छे प्रकार से समझाना होता है, ठीक है। तो इसके अंदर यहाँ पर दिया हुआ है, इस चीज़ को आप पढ़ सकते हो कि कौन कौन सी ग्राफ्टिंग की जाती है। वीनियर ग्राफ्टिंग भी की जाती है, सॉफ्टवुड ग्राफ्टिंग भी की जाती है, स्टोन ग्राफ्टिंग भी की जाती है और इनार्चिंग भी की जाती है, ठीक है। नीचे इसमें दिया हुआ है वीनियर ग्राफ्टिंग के बारे में, यहाँ पर अच्छी प्रकार से वीनियर ग्राफ्टिंग के बारे में समझाया हुआ है। इस चीज़ को आपको पढ़ना है, वीनियर ग्राफ्टिंग क्या होती है और किस फसल के अंदर इसका प्रयोग किया जाता है, किस प्रकार से वीनियर ग्राफ्टिंग करते हैं। तो अब अगर दो नंबर में भी आता है क्वेश्चन कि आम में प्रवर्धन क्या है या आम में प्रयुक्त होने वाले प्रवर्धन की विधि कौन सी है, तो आपको वहाँ पर वीनियर ग्राफ्टिंग लिखना है, ठीक है। आगे इसमें खाद व उर्वरक दे रखा है ये इस प्रकार से। तो एक चीज़ आपको फलदार पौधों में याद रखनी है, जैसे अपने नॉर्मल क्रॉप्स के अंदर जैसे गेहूँ है तो उसके अंदर अपने क्या करते हैं कि बुआई से पहले एक बार खाद डाल दिया, बस हो गया काम। परंतु अपने को इसके अंदर कोई भी कोई भी फल हो उसके अंदर प्रति वर्ष इस प्रकार से डालना पड़ता है, ठीक है। और इनकी मात्रा अलग अलग हो सकती है, जैसे गोबर की खाद यहाँ पर इस क्वांटिटी में बढ़ रही है, प्रथम वर्ष, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, इस प्रकार से, ठीक है। और एसएसपी, एमओपी, ठीक है, यूरिया वगैरह की मात्रा देनी है और वो किस प्रकार से देनी है वो यहाँ पर नीचे दिया हुआ है। पीछे अपने विनियर ग्राफ्टिंग के बारे में पढ़ा है, यहाँ पर एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग या स्टोन ग्राफ्टिंग के बारे में दिया हुआ है, तो इसको आप पढ़ सकते हो। और इसके बारे में लिखना है कि अगर प्रवर्धन की विधि का नाम आता है तो क्या लिखोगे, ठीक है। पौध लगाने की विधि, प्लांटिंग मेथड, पौध लगाने की विधि यानी कि फलोद्यान प्रवर्धन वाले लेसन के अंदर अपने पढ़ा था कि पौधे कब लगाने चाहिए, गड्ढे कैसे तैयार करते हैं। तो अगर क्वेश्चन आता है कि आम के अंदर प्लांटिंग मेथड को समझाइए, तो आपको पूरा लिखना है कि इस आकार के गड्ढे तैयार करेंगे, इस महीने में करेंगे, ठीक है, इस इस प्रकार से फिर उस गड्ढे की भराई करेंगे, इतनी मात्रा में एफ वाई एम डालेंगे, इतनी मात्रा में ये फर्टिलाइज़र डालेंगे, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको उसमें लिखनी है। आगे खाद व उर्वरक जो मैंने आपको बता दिया है कितनी कितनी मात्रा यहाँ पर दी हुई है, आप स्क्रीन पर सामने देख सकते हो। तो उनको फिर विस्तार से लिखना है कि इतनी इतनी मात्रा प्रथम वर्ष दी जाती है और दे देना कैसे है, तो सिंपल सा तरीका है, जैसे ये इस प्रकार से पौधा लगा हुआ है, ठीक है, इस प्रकार से, और आपको क्या करना है, यहाँ पर एक इस प्रकार से खाई बनानी है, थोड़ी ज़्यादा गहरी नहीं होनी चाहिए, ठीक है, यानी जहाँ तक इसकी जड़ें हैं पौधे के साइज़ के अकॉर्डिंग, पौधा छोटा है तो छोटी और पौधा बड़ा है तो बड़ी खाई होनी चाहिए, तो उसको फिर भरना होता है, ठीक है। तो इतनी इतनी मात्रा के अंदर अपने को उसके अंदर डालना है। फिर कटाई छंटाई के बारे में दिया हुआ है कि कटाई छंटाई की कब की जाती है, कौन से मौसम में करते हैं। तो कटाई छंटाई हमेशा याद रख लेना, फलदार जो पौधे होते हैं उनके अंदर फल देने के जस्ट बाद में की जाती है, फूलदार पौधे होते हैं उनमें फूल देने के जस्ट बाद में की जाती है, ताकि जो कटाई छंटाई करने के बाद में नई टहनियाँ बने, नई शाखाएँ बने और नई शाखाओं पर ज़्यादा फूल बने और फूल बनेंगे तो फल बनेंगे, ठीक है। किस विधि से करनी चाहिए, कितनी काटनी चाहिए, वो यहाँ पर दिया हुआ है, आप पढ़ सकते हो। इसमें से छोटे क्वेश्चन सीधे पूछे जा सकते हैं। आम में ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग समझाइए, ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। सिंचाई व निराई गुड़ाई, सिंचाई की कौन सी विधि प्रयोग में ले रहे हैं, ठीक है, क्यारी विधि ले रहे हैं या फिर छोटे पौधे हैं तो फुहारा विधि भी ले सकते हैं। बड़े पौधों में, फलदार वृक्षों में फुहारा विधि यूज़ नहीं करते हैं, बूंद बूंद सिंचाई विधि प्रयोग करते हैं। तो वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए। आम के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, इनके अलावा भी जो आपकी बुक में दे रखी हैं, पर अभी आपको इतनी ही चीज़ें पढ़ने की आवश्यकता है, ठीक है।
सिंचाई को आपको गहराई से पढ़ना है कि कौन कौन सी सिंचाई कब कब करनी चाहिए, वरना उसमें क्या है कि फल या फिर फूल है वो जड़ने का डर बना रहता है। पौध संरक्षण पौध संरक्षण का मतलब होता है कौन कौन से कीट व रोग लगते हैं। तो इसमें पौध संरक्षण दिया हुआ है, जो पीछे क्रॉप अपने पड़ी थी उसी प्रकार है इसमें भी, ठीक है। यानी कि जो जो रोग लगते हैं वो जैसे फल पर लगेंगे, कोई तना प्रभावित कर सकता है, कोई जड़ प्रभावित, तो वो चीज़ आपको लिखनी है। और Mango के अंदर एक सबसे भयंकर है mango malformation, ठीक है। और कीट है जैसे मिलीबग है, आम का फुदका है, छाल भक्षक कीट है, चूर्णी फफूंद है, ठीक है। तो ये आप इसमें से पढ़कर आसानी से लिख सकते हो। स्पॉन्जी ऊतक है, स्पॉन्जी टिश्यू मैंने पीछे आपको बताया था कि स्पॉन्जी टिश्यू के बारे में अपने आगे पढ़ेंगे। तो अल्फांसो जो किस्म होती है आम की, उसके अंदर ये समस्या पाई जाती है, ठीक है। इसके अंदर क्या है कि फल की जो मध्य फल भित्ति होती है जिसको अपने खाते हैं, जो गुद्दा होता है, और उसके अंदर क्या है एमाइलेज एंजाइम जो है वो अक्रिय हो जाता है, यानी काम करना बंद कर देता है, और ऊतकों में हवा भर जाती है जिससे फल गल जाता है, यानी उसका छिलका जो है वो ये ठीक रहता है, यानी बाहर से स्पष्ट नहीं दिखाई देता है, परंतु फल है वो अंदर से गलना शुरू हो जाता है, तो वो होता है स्पॉन्जी टिश्यू। एकांतर फलन, एकांतर फलन का मतलब ये एक बार छोड़कर दूसरी बार फल आते हैं, एक साल भी हो सकता है, ठीक है। तो अल्टरनेट बेयरिंग बोलते हैं उसको, यानी कि एक साल या दो साल फल नए दे पौधा, तो वो सिचुएशन इसके अंदर आप पढ़ोगे तो आसानी से समझ में आपको आ जाएगा। इसमें से अलग-अलग रोग व कीट को आपको डिटेल से पढ़ना है, क्योंकि इसके अंदर सीधा कई बार पूछ लिया जाता है कंपटीशन में भी, स्पॉन्जी टिश्यू किस फल वृक्ष की समस्या है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको पता होना चाहिए कि स्पॉन्जी टिश्यू है वो आम में होता है, ठीक है। नियंत्रण के उपाय दे रखे हैं, तुड़ाई व उपज है, तुड़ाई व उपज ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको क्रॉप्स जो हैं वो पढ़नी है, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको ध्यान में रखनी है। बाकी इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है। जो आपको फ्रूट क्रॉप मिलेगी उसके अंदर आपको चार या पाँच पॉइंट मिलेंगे, उसके बारे में आपको लिखना होता है कि जैसे आम की खेती के का अध्ययन या आम की खेती का वर्णन निम्न बिंदुओं के आधार पर कीजिए, इस प्रकार से आपको क्वेश्चन दिया जाएगा और उसका आंसर आपको उन महत्वपूर्ण बिंदुओं के आधार पर करना होता है, उनसे एक्स्ट्रा आपको नहीं लिखना होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप पढ़ करके आसानी से इस प्रकार के जो आपका एग्ज़ाम है उसको हल कर सकते हो। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं आम के बारे में, तो मैं एक वीडियो इसके अंदर लेकर आऊँगा जो आम में कौन कौन से छोटे जो क्वेश्चन हैं वो बन सकते हैं और कंपटीशन में आपके क्या काम आएंगे उनके बारे में। ये था प्लस टू एग्रीकल्चर के बारे में कि आप आम के बारे में कितना लिखना है, आपको किस प्रकार से लिखना है उसके बारे में। अगली वीडियो में अगली क्रॉप के बारे में बात करेंगे। धन्यवाद।